गुद मॉर्निंग पॉर्थ क्लास, तोडे वी विल स्टार्ट आवर एक्सराइज थ्री फ्रम चैप्टर फाइव डिविजन एक्सराइज थ्री है, डिविजन बाई 10, 100, 1000 तो उसको पहले देख लेते हैं डिविजन बाई 10, 100, 1000 से अगर किसी का डिविजन करते हैं तो कैसे करते हैं डिवाइडिंग नमबर बाई 10, किसी नमबर को 10 से डिवाइड करना होता तो क्या करते हैं यह प्रोपर्टी देखते हैं पहले और डिवाइडिंग नमबर बाई 10, the question is obtained by removing the one's digit from the number the one digit forms the reminder it means अगर हम किसी का किसी को 10 से डिवाइड कर रहे हैं जो जिस नमबर से कर रहे होते हैं डिविडेंड जो होता है उसके once place की value को हम remove कर देते हैं उसको हम reminder माल लेते हैं और जो 10 place की value होती है उसको हम question कर लेते हैं यहां देखे एक्जामपल 47 divided by 10 47 हमारे की है dividend 47 का है dividend once क की है यहां पर 7 तो 7 हमारे क्या होगे reminder 4 क्या है टेंस place तो हमारा होगे question ठीक है 47 में once place पर 7 था वो हमारे होगे reminder 4 है 10 past place पर हो question होगे तो हमारा answer आ गे है हमें question find करना होता है 4 reminder 7 अगर हम divide करते हैं तब भी हमारा ऐसे ही आता है आगे है dividing गा number by 100 100 से divide करना होते हैं तो कैसे करते हैं यहाँ पर बताया है कि 100 से divide करना है तो हमें 10s और 1s की digit को number को reminder मालने है अब यहाँ बे देखिए 1,289 1s क्या है 9, 10s क्या है 8 89 है न तो 89 हमारा क्या हो गया reminder क्यूशन के आगे जो number बच्चे है 12 क्यूशन यह पूरा थो हमारा dividend था ही ठीक है 10s में 1 place को reminder मानते है 100 में 1s और 10s को reminder मानते है और 1000 में 1s, 10s, 100 तीनों को reminder मान रहते हैं प्लास के 3DZ हमारे reminder रहते हैं और जो आगे का बच्चा होता है वो मारा क्यूशन रहते हैं तो अब हम exercise शुरू करते है exercise 3 जिसमें 1st question है using rule of division by 10 rule कौन से use करने है division by 10 का find the question and reminder question and remind find करने है तो अब हम notebook में शुरू करते है exercise 3 का question मान तो देखो 89 divided by 10 89 को divide करने हमने 10 से तो 89 हमारा क्या है dividend है 10 हमारा division था 89 dividend है तो dividend के सामने 89 रहे रिख देना है तो बैने अभी बताया था 10 की division जिससे भी करते है जो once place पर होता है dividend का जो one place पर होता है वो हमारा हो जाता है reminder तो once place यह होती है once tense तो once क्या है 9 तो 9 हमारा reminder है और जो 10th place पर है यह 100th place पर होगा वो हमारा question हो जाएगा तो यहाँ बचा है 10th place तो यह हमारा हो गया question 8 अब आगे देखो 324 divided by 10 324 हमारा क्या है dividend question क्या आजाएगा उससे पहले हम reminder लिखेंगे reminder क्या होगा once place once place पर क्या है 4 reminder आगे 4 question आजेगा 110th place जो बची है हमारा पास 32 तो dividend 324 question 32 reminder 4 तीक है once place पर जो value होगी वो हमारा reminder और जो आगे 10th, 100,000 की है वो हमारा question यह किस में होगा division by 10 division by 10 में हम once place को reminder माल लेते हैं 998 हमारा है dividend तो 998 लिखतेंगे अब इसमें से once place पर क्या है 8 8 हमारा क्या है reminder और जो बच गया 10,100 qshnd हो जाएगा 99 हमारा qshnd हो गया D 4638 divided by 10 यह भी divided by 10 है तो 10 का क्या करते है सबसे पहले हम लिख देंगे dividend क्या है 4638 dividend है 4638 और इसका once क्या है 8 तो 8 क्या है हमारा reminder और जो बच गया value 10,100,000 वली हो हमारा क्या हो जाएगी qshnd 463 qshnd reminder 8 तो आगे के question आपने यह करने है तो अब हम question number 2 continue करते है question 2 है using the rule of division by 100 100 की division 100 के साथ divide करना है find the question and reminder तो 100 से divide करना है और qshnd और reminder find करना है question number A 683 divided by 10 100 100 है तो 100 में क्या कहा था once और tens वला हमारा reminder हो जाता है तो सबसे पहले dividend लिखेंगे dividend है 683 अब 683 में once क्या है 3 और tens क्या 8 83 हमारा one sentence है तो 83 क्या हो जाएगा reminder और qshnd क्या बचा है हमारा पस 6 तो 6 हमारा क्या है qshnd ओके dividend 683 qshnd जो 100 प्लेस पे था 6 reminder जो one sentence प्लेस पर था 83 आगे है B question 957 divided by 100 957 को divide करना है 100 से तो 100 में 2 0 जती है तो last के 2 digit जो होती है वो हमारे हो जती है reminder dividend था हमारा 957 आप ऐसे भी कर सकते हो 100 में 2 0s होती है तो last के 2 0s में 2 numbers को dividend के हम क्या मान लेते है reminder और जो rest 12 नंबर होती है वो हमारा qshnd हो जाते है तो 9 बचा था 9 हमारा qshnd है question number C 8172 divided by 10 8172 हमारा क्या है dividend 100 पर 2 0s है तो last 2 0s होती है once or tenth place हमारा क्या होजेगा reminder 72 हमारा reminder है जो बच गया आगे वाला 100 और 1000 place वो क्या होजेगा question dividend है 8172 question आगे 81 reminder क्या है 72 100 से किसी की भी division करती है जो last के 2 numbers होती है once or tenth place होती है वो हमारे हो जाते है reminder आगे जो rest numbers place पर थी है वो हमारी होजेगी question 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 number D 3384 divided by 100 3384 हमारा क्या है dividend तो reminder क्या होगा last के 2 numbers जो की है once and tenth place पर once place पर है 4 tenth place पर है 8 तो 84 हमारा क्या है reminder और question क्या जेगा जो rest number है जैसे 33 100 place पर 3 1000 place पर 3 तो 33 हमारा question ठीक है आगे है E 6788 divided by 100 अभी ये भी 100 के साथ divide करना है सबसे पहले लिख देंगे dividend dividend है 6788 ठीक है divisor 100 है तो 100 में 2 zeros होती है तो last के 2 zeros हमारी 2 numbers जोंगे 110 place के हमारा reminder आ जाएगा और 100 और 1000 place हमारा cushion आ जाएगा ठीक है आगे के rest question question number 2 के भी आपने करने अब हम question number 3 continue करेंगे question number 3 using rule of division by 1000 find the cushion and reminder अब हमने कौन सा rule देखने है division by 1000 का तो 1000 में 3 zeros होती है तो 1000 में भी यहाँ पर question नहीं है 2,872 divided by 1000 तो 2,872 हमारा dividend है question क्या होगा और reminder क्या होगा इसी में से देखेंगे तो और reminder क्या होगा 1000 वली में 3 zeros होती है तो last के 1 stands 100 1 stands 100 को हम क्या ले लेंगे reminder 8,72 हमारा reminder आ गया question क्या हैगा 2, ठीक है जो 1000 place होती 1000 से divide करते है न तो उसमें 1 stands 100 को हम क्यूशन, reminder ले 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 लेते हैं और जो rest number होते है place होती है वो हमारा क्यूशन होती है आगे बी number 4723 divided by 1000 तो 1000 हमारा diviser है dividend क्या है 4723 अब इसमें से 1 stands 100 को हमने 1 stands 100 को हमने क्या करना है reminder ले ले लेना है और जो 1000 place पर है वो हमारा question हो जाएगा 4 ठीक है 1000 में 30 होती है तो last के 3 numbers हमारी reminder हो जाते है आगे है C 8,927 divided by 1000 तो 8,927 क्या है dividend क्यूशन क्या होगा उससे पहले reminder लिख लेंगे तो easy हो जाएगा reminder आएगा 1 stands 100 पे इस की value 1 stands 100 पे था 927 यह था ना 927 और क्यूशन क्या आएगा बचा हुआ 8 जो की है 1000 place पर ठीक है आगे D 72,873 divided by 1000 72,873 हमारा क्या है dividend और इसमें से हमने reminder find करने तो last 3 दिजिट है 1 stands 100 1 stands 100 है 873 यह हमारा reminder है और जो rest नमबर बचे है 72 यह हमारा क्यूशन है ठीक है बहुत easy है समस बस concept क्लियर होने चीए 10 में 10 होती है तो last वला number हमारा reminder हो जाता है 100 में 2 zeros होती है तो last के 2 numbers हमारे reminder हो जाते है 1000 में 3 zeros होती है तो last वले 3 numbers हमारे reminder हो जाते है 1 stands और 100 ठीक है यह हमने exercise 3 कर लिए division chapter दी 10 में 10 आङ 10 अ तो यहeld में 11 11 यहाँ ।।। पक्या अ 1 वहाँ ए 11 यहाँ पुशанию